हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल रहमान, आप देख रहे हैं बाबू खान। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके खेत में गेहूँ है, अगर गेहूँ जो पछेता रह गया है, छोटा रह गया, लेट किसी भी कारण से बीजा गया है तो अगर उसको आप अच्छी आमदनी या अच्छा झाड़ लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यूरिया प्लस dap डालना चाहिए। लोग ज़्यादातर क्या है, यूरिया ही डालते हैं, पर जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये कोई थोड़ा एक साथ ज़्यादा गिर गया था। यहाँ पर यू यूरिया और प्लस dap भी है। जैसे मैं आपको कुछ दाने उठाकर दिखा देता हूँ। ये देखिए, यूरिया प्लस dap. दोस्तों, यूरिया प्लस dap डालने का फ़ायदा क्या है कि जैसे अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा यूरिया डालेंगे तो वो उल्टे का ज़्यादा नुकसान कर जाती है, पौधा जैसे सूखने लग जाएगा, उखेड़ा सा दिक्कत हो जाएगी, भाई हद से ज़्यादा यूरिया डालें। पर अगर हम यूरिया और dap डालते हैं तो वो जो असर है वो डबल बन जाता है और काफ़ी ज़्यादा जो अगेती हमारी गेहूँ होती है उसके बराबर टक्कर ले लेता है। नहीं तो हमारे जैसे इस इलाके में जो अगेती गेहूँ है वो करीबन तेरह चौदह क्विंटल तक झाड़ देती है, पर जो पछेती रह जाती है वो दस क्विंटल तक ही पहुंच पाती है। तो दोस्तों, अगर उन किसानों के लिए स्पेशल है जो लोग पछेती गेहूं में रह गए हैं तो वो प्लस यूरिया प्लस dap डालें। जितनी भी यूरिया डाल रहे हैं उसमें पाँच किलो यूरिया कम कर दीजिए किले पर, मतलब एक बीघे पर, और पाँच किलो dap डाल दें। dap थोड़ी सी दोस्तों महंगा आती है, करीबन एक कट्टा मतलब पचास किलो का एक गट्टा करीबन बारह सौ रुपये का आता है, पर यूरिया वहीं देखी जाए तीन सौ रुपये की आती है। अगर आप ज़्यादा आमदनी चखना चाहते हैं, उठाना चाहते हैं, तो आप गेहूँ में यूरिया प्लस dap चलें। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका गेहूं बहुत ही स्पीड से बढ़वार करेगा। और अगर देखा जाए फाइनल रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट में होता क्या है, जो तूड़ी होती है, इसका जो कचरा होता है वो अच्छे रेट में बिक जाता है और ज़्यादा होता है। इसमें डबल फ़ायदे होते हैं दोस्तों। एक छोटे से बात, थोड़ी वीडियो बड़ी हो रही है, ध्यान से सुनिए कि इसमें डबल फ़ायदा। एक तो गेहूं का जो सिट्टा होता है वो भी बड़ा बड़ा होता रहता है भाई, जैसे अगर हाँ वो जल्दी बढ़ करेगा, और दूसरा जो गेहूं की लंबाई है वो भी बढ़ करेगी। तो दोनों में प्लस पॉइंट ये है कि आप तूड़ी में भी ज़्यादा फ़ायदा पा सकते हो और गेहूं में भी, तो दोनों तरफ फ़ायदा है। तो इसलिए plus D urea plus DAP डालें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और रिक्वेस्ट आप दो सब लोगों से, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होती। अगर आपको कोई भी बात पूछनी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, मैं जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई करूँगा। कई बार रिप्लाई करने में लेट हो जाए तो माफ़ी चाहूँगा। दोस्तों प्लीज़ रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।